Hello everyone, welcome to our channel Sunshine Fortunes Education. मेरा नाम Gunjan Malhotra है, मैं एक Overseas Education Consultant हूँ। आज का डिस्कशन रहेगा UK के Intakes को लेके। हम लोग बात करेंगे कि UK में कौन सा intake बेटर है। जैसा कि आप जानते हैं तीन Intakes हैं, जनवरी, सितंबर और एक बीच में मई जून का intake भी होता है, जो किसी किसी इंस्टीट्यूशन में जुलाई में भी आपको ऑप्शंस मिल जाते हैं। बट मेजर जो Intakes हैं वो जैन और सितंबर Intakes, इनके बारे में हम लोग बात करेंगे। इससे पहले आगे बढ़े, मेरी तरफ से एक रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नीचे दिए हुए बेल आइकन पर भी हिट कीजिए, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेंबर्स के साथ वीडियो जरूर शेयर कीजिए ताकि वो सही डिसीजन लें और उनका जो डिसीजन है उनको रिपेंट नहीं करना पड़े और इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियोस आप तक पहुँच सके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो पहले मैं सितंबर अक्टूबर intake जिनको कहते हैं उसके बारे में बात करूंगा। इसके प्रोज एंड कॉन्स को हम लोग देखेंगे और हम लोग देखेंगे कि इसमें क्या बेनिफिट होगा और क्या डीमेरिट्स है इस पर्टिकुलर intake के। पहला जो बेनिफिट आपको सितंबर intake का मिलता है वो ये रहता है कि बहुत ज़्यादा वाइडली अवेलेबल है। ऑलमोस्ट जितनी यूनिवर-, ऑलमोस्ट क्या जितनी universities हैं इनफैक्ट UK में, हर यूनिवर्सिटी में सितंबर या अक्टूबर intake जो इसको बोला जाता है वो अवेलेबल रहता है। चाहे वो ट्रेडिशनल यूनिवर्सिटी हो, चाहे वो मॉडर्न यूनिवर्सिटी हो, चाहे कोई इंस्टीट्यूशन हो, चाहे रसल ग्रुप यूनिवर्सिटी हो, UK में सितंबर intake हर इंस्टीट्यूशन या यूनिवर्सिटी में अवेलेबल रहता है। इसके साथ साथ जो सितंबर intake है इसमें ज़्यादा वैरायटी ऑफ courses मिल जाते हैं, ज़्यादा ऑप्शंस मिल जाते हैं, because ज़्यादा universities हैं, ज़्यादा ओपनिंग्स रहती है तो ऑटोमेटिकली courses की जो आपको वैरायटी है वो ऑब्वियसली ज़्यादा मिल जाते हैं। साथ के साथ जो लोकेशन का जो आपको ऑप्शन होता है वो सितंबर intake में ज़्यादा मिलता है, ऑब्वियसली क्योंकि universities ज़्यादा रहती हैं, universities ज़्यादा रहती हैं तो अलग-अलग सिटीज़ में होती हैं, तो ऑप्शंस आपको ऑटोमेटिकली ज़्यादा मिल जाता है। ओरिएंटेशन एंड सपोर्ट की बात करें तो आपको ज़्यादा ईजिली जो सपोर्ट मिलता है universities का वो सितंबर intake में मिल सकता है। रीज़न बीइंग जो इनका एक पुराने टाइम से ट्रेंड चला आ रहा है Intakes का, रसल ग्रुप universities का, रेड ब्रिक्स universities का, वो सितंबर intake का ही रहता है और जैन intake में ऑप्शंस कम रहते हैं। मई जून जुलाई वाला जो intake है उसमें ऑप्शंस बहुत कम रहते हैं, इसीलिए आपको बेटर सपोर्ट अकोमोडेशन का और हर हिसाब का जो रहता है वो सितंबर intake का मिल पाता है। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ की बात करें तो उसमें अगर हम लोग देखें तो सितंबर intake पे फोकस ज़्यादा रहता है क्योंकि ये मेजर intake रहता है UK के केस में, तो जितने भी क्लब और यूनियन फॉर्मेशन होती है वो सितंबर intake को ही ध्यान में रख के फॉर्म किया जाता है। विच मीन्स कि अगर आप सितंबर intake में जाते हैं तो आपका जो पार्टिसिपेशन के चांसेस रहते हैं इन क्लब्स में, यूनियंस में, वो ज़्यादा इन्वॉल्व होने के रहते हैं और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो किसी भी यूनिवर्सिटी में UK में एडमिशन लेते हैं वो सितंबर intake में ज़्यादा लेते हैं। प्लस आपको नेटवर्किंग की अपॉर्चुनिटीज़ भी जो है वो मिल जाती है। इंटर्नशिप्स एंड प्लेसमेंट्स की बात करें तो सितंबर intake में ऑब्वियस है कि आपको ऑप्शन ज़्यादा मिल जाता है, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ जो कंपनीज होती हैं वो सितंबर अक्टूबर में नेक्स्ट ईयर की जो जॉब ओपनिंग्स है उसकी जो ग्रेजुएट रोल होती है, मैनेजमेंट ट्रेनी रोल होते हैं, इस तरह के जो रोल्स होते हैं उसकी एप्लीकेशन सितंबर अक्टूबर नवंबर के आसपास स्टार्ट करती है। विच मीन्स ऑल्दो एडमिशन का तो कंपटीशन थोड़ा ज़्यादा होगा, लेकिन जॉब ओपनिंग्स के हिसाब से लॉन्ग रन में जॉब लेने के हिसाब से ये जो intake है आपके लिए ज़्यादा मददगार, ज़्यादा हेल्पफुल साबित होगा। इसके साथ साथ सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिए, कोई भी इंटरनेशनल स्टूडेंट जब UK जाके पढ़ने जाता है तो उसका ये मोटो रहता है कि पढ़ाई के साथ साथ पार्ट टाइम जॉब की भी अपॉर्चुनिटी मिले। तो ये मैं आपको बताना चाहूँगा कि सितंबर intake में आप जब जाते हैं तो आपको जॉब ज़्यादा ईजिली मिलता है, क्योंकि विंटर्स पूरी तरह से स्टार्ट नहीं होते और साथ के साथ साथ दिसंबर में क्रिसमस की भी ब्रेक होते हैं। जो क्रिसमस का ब्रेक होता है उसमें जॉब ओपनिंग जो part time short term roles होते हैं वो ज़्यादा होते हैं, तो आपके पास अर्न बैक करने का, लिविंग एक्सपेंसेस को कवर करने के लिए, अपने अकोमोडेशन का जो एक्सपेंसेस है उसको कवर करने के लिए अपॉर्चुनिटीज ज़्यादा होती है। वेरास जब हम लोग जनवरी intake के बारे में बात करेंगे तो मैं उसके बारे में और डिटेल में जाऊंगा, आपको बताऊंगा। अब मैं आपको जो डीमेरिट्स हैं, कॉन्स हैं, उनके बारे में कुछ हाईलाइट करके बताऊंगा। देखिए, क्योंकि सितंबर intake मेजर intake है तो कंपटीशन बहुत ज़्यादा रहता है, और कंपटीशन ज़्यादा रहता है तो अगर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपका थोड़ा सा लोअर साइड में है तो जिनका बेटर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उनको प्रेफरेंस ज़्यादा मिलता है। इसके साथ के साथ आपको यहाँ पे एप्लीकेशन deadlines का थोड़ा चक्कर पड़ता है सितंबर intake में। जो बहुत हाई रैंक जो यूनिवर्सिटीज, रसल ग्रुप यूनिवर्सिटीज रहती हैं, उनका जनरली मई, अप्रैल इस तरह के जो मंथ्स हैं उनके एंड में deadlines रहती है। End of April, end of May में deadlines रहती है। अगर कहीं सीट्स बच जाती हैं किसी अच्छी यूनिवर्सिटी में तो जून, जुलाई, अगस्त एंड तक भी चला जाता है केस, बट वो वेट लिस्ट में जाने के बाद उस हिसाब से आपको कंसिडरेशन मिलता है, तो प्रोबेबिलिटी थोड़ी लो हो जाती है, but still ample number of universities रहती हैं। अगर आप अबव एवरेज यूनिवर्सिटीज़ में या high rank Russell group universities में भी फोकस करते हो तो आपको ऑप्शन फिर भी मिल ही जाते हैं। अब चलिए हम लोग जनवरी intake के बारे में बात करते हैं। जनवरी intake के बारे में बात करेंगे तो इसका जो आपको बेनिफिट मिलता है वो ये मिलता है कि कंपटीशन कम होता है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो जैन intake में UK जाके पढ़ाई करते हैं वो कम होते हैं। कम होते हैं तो इससे क्या है कि यूनिवर्सिटीज अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो है थोड़ा सा रिलैक्स कर देती है। बेयर मिनिमम जो है वो तो रहेगा, बट आपको एक्सेप्टेंस मिलने का प्रोबेबिलिटी हाई रहती है। बट इसमें आपको एक चीज़ ये ध्यान में रखना पड़ता है कि majority of Russell group universities and red brick universities जो हैं उनके पास जैन intake नहीं होता, मेजरली उनके पास सितंबर intake ही होता है। इसके साथ साथ आपको ज़्यादा टाइम मिलता है प्रिपेयर करने के लिए। एज इन अगर आपका कोर्स जून जुलाई में ख़त्म हो रहा है तो you get enough of time कि आप अपने बैचलर्स प्रोग्राम को या प्लस टू का कोर्स कंप्लीट करके आराम से अपना टाइम लेके प्रिपेयर करके अपने आप को स्किल्स कुछ गेन करके उसके बाद जैन intake में UK मूव करो एजुकेशन स्टार्ट करने के लिए। फाइनली जैन intake में क्योंकि नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कम जाते हैं तो वहाँ पे इंडिविजुअल अटेंशन आपको थोड़ी ज़्यादा मिल जाती है क्योंकि स्मॉलर क्लास साइज होता है। एंड पर्टिकुलरली जैन intake में जो मॉडर्न यूनिवर्सिटीज़ होती हैं वो ऑब्वियसली ऐसे भी नंबर ऑफ स्टूडेंट्स का जो intake उनका रहता है वो कम रहता है और उनके जो क्लास साइज होता है वो कम होता है, तो ज़्यादा इंडिविजुअल अटेंशन आपको मिलती है। ये तो हो गया बेनिफिट। डीमेरिट्स की बात करें तो नंबर ऑफ courses जो हैं वो आपको थोड़ा कम मिलते हैं, वैरायटी ऑफ ऑप्शंस जो courses के हैं वो कम मिलते हैं। लोकेशन की जो प्रेफरेंसेस आपकी रहती है उसमें रिस्ट्रिक्शन हो जाता है क्योंकि नंबर ऑफ universities कम रहती हैं। इसके चलते साथ के साथ ग्रेजुएशन होने में आपको टाइम लग जाता है, डिले हो जाता है। रीजन बीइंग आप अपने जो पीयर्स हैं जिन्होंने सितंबर intake में ज्वाइन किया उनके बाद ज्वाइन करते हो तो चार से छः महीने का आपको डिले हो जाता है अपना कोर्स कंप्लीट करने में। एंड एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ वगैरह में आप पार्टिसिपेट करने में भी प्रॉब्लम आप फेस करते हो because सितंबर intake जो होता है उसके हिसाब से वहाँ पे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज स्टार्ट हो जाती हैं। और साथ के साथ वो मेन पीक विंटर्स का टाइम होता है और आप जब जाते हो UK में तो आपको वहाँ पे एडजस्ट करने में भी थोड़ी प्रॉब्लम आती है। इंटर्नशिप्स एंड प्लेसमेंट्स का भी थोड़ा सा इशू आता है एंड क्योंकि विंटर्स पीक पे होती है, क्रिसमस जा चुका होता है, तो इनिशियली पार्ट टाइम जॉब लेने में भी बहुत दिक्कत आती है। तो मेरे हिसाब से अगर हम लोग बात करें कोर्स अवेलेबिलिटी की बात करें, यूनिवर्सिटी अवेलेबिलिटी की बात करें, लोकेशन अवेलेबिलिटी की बात करें, सारी चीज़ों को कंसिडर करके चलें तो जो मेजर intake है, यूनिवर्सिटी की भी अवेलेबिलिटी की बात करें तो जो मेजर intake है सितंबर intake है, उसी को बेस्ट मानते हैं। इन केस किसी रीज़न के चलते अगर आपका सितंबर intake या जैन intake रह जाता है तो वर्स्ट केस में मैं आपको सजेस्ट करता हूँ कि आप जो मई जून जुलाई वाला intake है उसको कंसिडर कर सकते हैं। बेस्ट तो वही रहेगा कि सितंबर में जाएं, रसल ग्रुप या red brick high rank university में जाएं, पढ़ाई पर फोकस करें, पार्ट टाइम जॉब में भी आप फोकस करें, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ में भी फोकस करें। ओवरऑल आपका डेवलपमेंट एंड ग्रोथ होगा। जॉब्स भी कंपेरेटिवली आपको ईजी सितंबर intake में मिलते में जाने से मिलेंगे बिकॉज आप अच्छी यूनिवर्सिटी में जा पाते हो। तो ये मेरी सजेशन है आपको। I request कि आप अगर UK जाके पढ़ना चाहते हैं, we are one stop solution, आप हमारी टीम को कांटेक्ट कर सकते हैं। बहुत से स्टूडेंट्स का हम लोगों ने केसेस किया है, they are well settled in UK and as well as other countries. तो आप हम लोगों को बेझिझक कॉन्टैक्ट कीजिए। कॉन्टैक्ट डिटेल्स नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। कोई क्वेरी हो तो कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरी भी आप पोस्ट कर सकते हैं। May God bless you. I wish you a very happy learning.